तो गाइज यहाँ पे क्या है, एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें हमारा क्या यूज होगा, select where and order by. इसमें हमें क्या करना है, सिलेक्ट करना है खाली क्या, नेम और वेट, किसमें से, मेल पेट्स के, और ऑर्डर क्या करना है उन्हें, वेट के, कि किसका हाईएस्ट वेट है, डिसेंडिंग ऑर्डर में उसे ऑर्गेनाइज करना है, राइट। तो एक बार इसे आप कोशिश करो गाइस लिखने की कि एक प्रैक्टिस सेट है, ये कैसे इस कमांड को लिखेंगे, इस क्वेरी को लिखेंगे हम किसमें, एसक्यूएल में, ठीक है। सिर्फ नेम एंड वेट सिलेक्ट करना है किसका, मेल पेट्स का, और उन्हें ऑर्डर करना है किससे, वेट के हिसाब से, डिसेंडिंग से गाइस। तो गाइस इसका सॉल्यूशन क्या है, सिंपल, अगर हमें लेना है तो हमने सिलेक्ट कर लिया क्या, name and weight. Name weight हो गया हमारा, जो हमारा फर्स्ट था कि हमें क्या सिलेक्ट करना था, just the name and weight, कहाँ से, फ्रॉम पेट्स, वेयर, और क्या सिलेक्ट करना था गाइस, मेल पेट्स। तो यहाँ पे, यहाँ तक तो आ गया नेम एंड वेट, कहाँ से, पेट्स टेबल से, जहाँ पे क्या होना चाहिए, मेल पेट होना चाहिए, जेंडर डबल इक्वल्स टू वन, और किससे ऑर्डर, किससे होना चाहिए, किस ऑर्डर में होना चाहिए, वेट के। तो ऑर्डर बाय क्या आ गया, वेट आ गया, और किस उसमें होना चाहिए, डिसेंडिंग में होना चाहिए, तो क्या आ गया, डी एस सी, डिसेंडिंग। तो ये क्या हो गई हमारी प्रैक्टिस सेट था, जिसमें हमने क्या देखा कि नेम और वेट शो होना चाहिए किसमें, पेट से, जहाँ पे जेंडर क्या है, वन है, ऑर्डर किसके हो रहा है, वेट से हो रहा है, किस ऑर्डर में, डिसेंडिंग ऑर्डर में। हम गाइस थोड़ी सी और क्वेरी करके देख लेते हैं इस पे, हम क्या करके देख लेते हैं, पहले तो कुछ चीजें प्रिंट कर लेते हैं गाइस। क्या क्या प्रिंट कर लेते हैं, एक तो आईडी प्रिंट कर लेते हैं, एक आईडी प्रिंट कर लेते हैं, नेम प्रिंट कर लेते हैं, और एक क्या प्रिंट कर लेते हैं गाइस, वेट प्रिंट कर लेते हैं फ्रॉम पेट्स। तो गाइस इसमें हमारे पास क्या आ गई, ये पूरी तीनों चीजें, आईडी प्रिंट हो गई, नेम हो गया और वेट हमने सेलेक्ट करके क्या करवा लिया, प्रिंट करवा लिया इसे। अब गाइस हम, हमने सारी स्टेटमेंट्स देख ली, अभी तक अपडेट स्टेटमेंट नहीं देखी है। अब गाइस मुझे हो सकता है कोई जो मेरी जो फील्ड है उसे अपडेट करवाना है, राइट। अब जैसे गारफील्ड है, ओके, इस वक्त गारफील्ड का वेट क्या है, 14 है, बट गारफील्ड ने बहुत खाया, राइट, कुछ मंथ्स में। अब उसका क्या हो गया, वेट इंक्रीज हो गया, 14 से 20 केजी हो गया उसका। अब हमें इसको वेट को, इस फील्ड को इंक्रीज करना है, तो इसके लिए क्या स्टेटमेंट रखेंगे अब वो देख लेते हैं गाइस कि अपडेट कैसे करते हैं किसी भी एक फील्ड को। अब गाइस अपडेट है तो सिंपल क्या, किससे शुरू करेंगे, अपडेट से ही शुरू करेंगे। अपडेट क्या, पेट्स टेबल अपडेट करनी है हमें, अपडेट पेट्स। अब क्या करना है गाइस, सेट करना है क्या, क्यों गाइस अपडेट करना है हमें पेट टेबल को, और उसमें सेट क्या करना है, मतलब सेट मतलब एक नई वैल्यू सेट करनी है, इसलिए हमने यहाँ पे क्या लगा, सेट करा। क्या करना है, वेट सेट करना है, राइट। तो मैंने यहाँ पे वेट ले लिया और वेट क्या सेट करना है गाइस, 20। अब गाइस जो मेरी यहाँ तक की स्टेटमेंट है, अगर मैं यहाँ पे सेमीकोलन लगा के इसे रन कर दूं, update pets set weight equals to 20, तो जितने भी हमारे पेट के क्या है, वेट है, वो क्या हो जाएंगे, ट्वेंटी हो जाएंगे। तो यहाँ पे इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है गाइस। अभी मैंने यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं दी है, अभी सिर्फ मैंने क्या कहा है कि अपडेट कर दो पेट टेबल के सारे वेट, क्या सेट कर दो ट्वेंटी। तो यहाँ पे जितने भी वेट कॉलम है गाइस वो अपडेट हो जाएंगे, ना कि एक खाली एक गारफील्ड का। तो मुझे यहाँ पे एक कंडीशन भी देनी पड़ेगी, और कंडीशन गाइस हम कैसे देते हैं, वेयर स्टेटमेंट यूज करके। Where ID double equals to क्या है, टू है, क्योंकि गारफील्ड का करना है गाइस। अब गाइस हमारा ये प्रिंट अपडेट तो हो गया, अब हमें ये भी देखना है कि अपडेट हुआ है भी या नहीं, राइट। तो मैं इसे क्या करूँगा, सिलेक्ट, या फिर इसे पूरा लिखने की जगह गाइस हमारी ऑलरेडी ऊपर select ID name weight statement लिखी हुई थी, मैं सिंपल उसे यूज़ कर लूँगा। और गाइस जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो, जो मैंने अपडेट किया था ट्वेंटी I D to का गारफील्ड का, यहाँ पे क्या है फोर्टीन है हमारे गारफील्ड की, जबकि यहाँ पे अब वैल्यू क्या हो चुकी है गाइस, ट्वेंटी हो चुकी है। तो गाइस इस चीज़ का आप ध्यान रखना। यहाँ पे अगर हमें एक चीज़ और, अगर ये वेट है, अगर हमें सारे ही जैसे इनको अगर हमें दोबारा काउंट करना, मतलब स्टार्टिंग से Input करनी है इसमें वैल्यू, राइट, तो मैं इन सब का वेट एक साथ भी जीरो कर सकता हूँ। सिंपल क्या कर करके सेट वेट इक्वल्स टू ट्वेंटी बिना वेयर स्टेटमेंट दिए, राइट। तो इस चीज़ का गाइस आप लोग ध्यान रखना। कभी-कभी ऐसी भी कंडीशन होती है हमें एक कलेक्टिव बंच पे एक साथ ही ऑपरेशन करना होता है, तो वो ऑपरेशन भी हम कर सकते हैं। अब एक ये गाइस आपके लिए क्या है, एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें आप क्या कर सको, अपडेट का एक दो हमारे पास दो एसक्यूएल कमांड्स हैं, उसे आपको लिखनी है कि हमारा जो टॉमी है वो क्या था, पोमेरेनियन था, राइट। लेकिन अब हमें पता चला वो पोमेरेनियन नहीं, पोमेरेनियन टेरियर मिक्स है। तो हमें उसकी क्या एक तो अब ब्रीड अपडेट करनी है। तो इसके लिए आप गाइस ट्राई करो लिखने की कि कैसे लिखोगे, क्योंकि गाइस आपको इसमें एसक्यूएल लाइट में हमेशा जो क्वेरी होती हैं आपको आनी चाहिए। बेसिक्स जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं गाइस, मैं इसीलिए इन्हें लेके चल रहा हूँ। एंड्रॉइड डेटाबेस शुरू होने से पहले पहले मैं चाह रहा हूँ कि आपको एटलीस्ट जो बेसिक कमांड्स हैं, अपडेट, डिलीट, वेयर और कैसे किसको एसोसिएट करना है किसके साथ, उसकी थोड़ी सी नॉलेज हो जाए, वरना फिर आपको बहुत कंफ्यूजन होगा आगे चल के। तो एक इसकी कोशिश करना गाइज, और एक इसकी क्या करनी है हमें दोबारा वेट करना है सबका, जीरो करना है पेट्स का, क्योंकि हमें दोबारा से री एंट्री करनी है। तो कैसे आप एक साथ एक ही लाइन में सारे वेट को जीरो कर देंगे, ये अभी हमने डिस्कस कर लिया गाइस पीछे कि कैसे करते हैं। तो इसकी तो आप एसक्यूएल आराम से लिख लोगे। इसको ब्रीड को गाइस कोशिश करना कि अपडेट आपसे करने की, की कोशिश करो कि हो जाए। हमने कौन सी एक और चीज़ कर ली, अपडेट भी फंक्शनैलिटी कर ली अपने एसक्यूएल कमांड्स में कि कैसे हमें पेट की जो अपडेट करना था सिंगल आईडी के थ्रू, एक आईडी के थ्रू हमें पेट की इंफॉर्मेशन अपडेट करनी थी, वो भी हमने देख ली है। उसके बाद गाइस हमने यहाँ पे कैसे एक सिंगल वेयर कमांड से कैसे सिंगल आईडी से सिंगल पेट की डिटेल पढ़े, वो भी हमने कर लिया। तो ये भी हमारा क्या हो गया, पूरा हो गया। अब गाइस हमारा क्या बचा है, डिलीट बचा है कि एक तो आईडी से डिलीट करना है और एक सारे डेटाबेस को कैसे डिलीट करना है, राइट। और गाइस इस चीज पे इसको डिलीट वाली इसकी जो क्वेरी है इसको बहुत ध्यान से यूज करना आप लोग, क्योंकि डिलीट करना एक्चुअली गाइस बहुत सरप्राइजिंगली बहुत इजी है एसक्यूएल में। एंड uh, अगर डिलीट हो गया गाइस सारा डेटा एक ही बार में डिलीट कर देगा। तो डिलीट करने के लिए बेसिकली गाइस क्या कमांड होती है, डिलीट फ्रॉम टेबल। डिलीट क्या करना है, डिलीट है फ्रॉम डिलीट गाइस जो हमारी ऑपरेशन हमें करना है क्वेरी का, कौन सी टेबल का नेम। तो गाइस जैसे अगर मुझे डिलीट करना है तो सिंपल मैं क्या लिख सकता हूँ, डिलीट फ्रॉम पेट्स। और गाइज ये क्या कर देगा बेसिकली, अगर मैंने इसे ऐसे लिख दिया है डिलीट फ्रॉम पेट्स, तो ये जितना भी मेरा डेटा होगा किसमें, पेट्स में, वो सारा डेटा डिलीट हो जाएगा हमारा। तो गाइज ये थोड़ा क्या होता है, रिस्की होता है, क्योंकि ये बहुत ईजिली हमारा सारा डेटा क्या कर सकता है, डिलीट कर सकता है टेबल में से। तो इस चीज़ का गाइज ध्यान रखना, जब इसको टेबल डिलीट को यूज़ करें तो बहुत क्या केयरफुली यूज करें। ये वाली स्टेटमेंट तो गाइस किस चीज़ के लिए कि अगर मुझे पूरी की पूरी पेट्स टेबल में से सारे वो डिलीट करना है, राइट। अब अगर लेकिन मुझे स्पेसिफाइड आईडी से डिलीट करना है, राइट, तो वो कैसे करूंगा मैं, उसके लिए हमारे पास है delete from pets where ID, और जो भी हमारी पेट की जो आईडी है जो हमें डिलीट करनी है हम वो दे सकते हैं। तो जैसे ही हम देंगे कि आईडी कौन सी है, वो क्या कर लेगा, सर्च कर लेगा गाइस उस वाली आईडी को, राइट, और वो क्या कर देगा, उसे डिलीट कर देगा। तो गाइस यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट डेटाबेस एसक्यूलाइट समझने का पूरा वो था कि कैसे हम अपने टर्मिनल में एसक्यूलाइट करें और उसमें कैसे कैसे कमांड्स थी जो हमें यूज़ करनी थी, वो हो गई हैं हमारी पूरी। बस एक आखिरी हमारा क्या है, एक टास्क है जो क्या है गाइस, मैंने यहाँ पे आपके लिए एक वो बना दिया है कि हमारी पेट है टेबल, राइट। अब इसमें मुझे नंबर फोर वाली ये डिलीट करनी है, तो इसमें आप चूज करो गाइस कौन सा हमारा करेक्ट आंसर है। मैंने अलग अलग यहाँ पे क्या दे दी है, क्वेरी दे दी है। इसमें से आप एक सिलेक्ट कर लो गाइस, ताकि आपको थोड़ा सा बेटर आइडिया हो कि कौन सा हमारा करेक्ट आंसर है। इसे अब अप्लाई करके देख लेते हैं हमने एसक्यूएल पे कि कैसे डिलीट हो रहा है गाइस। अब क्या करके देख लेते हैं गाइस, इसे डिलीट करके देख लेते हैं। मुझे क्या डिलीट करना है, नंबर फोर लेडी डिलीट करनी है, तो मैं सिंपल इसे कर दूंगा डिलीट फ्रॉम क्या पेट्स। अब गाइस अगर मैं सिंपल यहाँ पे सेमीकोलन लगा के इसे एंटर कर दूंगा तो मेरी सारी क्या हो जाएगी, टेबल डिलीट हो जाएगी। लेकिन मुझे क्या करनी है, where ID double equals to क्या है गाइस, ट्रिपल इक्वल्स टू हो गया गाइस मेरे से, एंड यहाँ पे इसे स्पेस देते हैं, चलो नहीं देते गाइस, एंड यहाँ पे सिंपल क्या कर देते हैं हम, सेमी कोलोन दे देते हैं। और यहाँ पे जैसे ही मैं एंटर करूंगा गाइस क्या हो गई होगी, डिलीट हो चुकी होगी। अब एक बार इसे दोबारा से प्रिंट करके देख लेते हैं, select ID name from pets. तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस जो हमारा आईडी नंबर क्या था, फोर थी, वो क्या हो गई है, डिलीट हो चुकी है। ओके, तो गाइस यहाँ तक का जो हमारा कोर्स था, जो डेटाबेस में कि डेटाबेस की हमें फंक्शनैलिटी क्या होती है, कैसे वर्क करते हैं, कौन-कौन सी कमांड्स होती हैं, अलग-अलग कॉन्स्ट्रेंट्स होते हैं, कैसे लिस्ट को अपडेट करते हैं, इंसर्ट करते हैं, सॉर्ट करते हैं, ऑर्डर करते हैं, राइट। ये चीज़ें हमने समझ ली हैं गाइस। अब किसकी तरफ चलेंगे, अपने इस कोर्स के जो डेटाबेस कोर्स है उसका सेकंड पार्ट की तरफ चलेंगे। तो गाइस मिलते हैं सेकंड पार्ट पे। सो गाइस यहाँ पे हम अपने डेटाबेस के लेसन टू स्टार्ट कर दिया। लेसन टू में जिसमें हम डेटाबेस इंट्रोड्यूस करेंगे किसमें, एप्लीकेशन में अपने, राइट। तो गाइस जो हमारा एप्लीकेशन था जिसका मैंने आपको मॉकअप दिखाया था हमारे फर्स्ट लेसन में, डेटाबेसेस में, कौन सा पेट्स वाला ऐप। अब क्या कर लेते हैं, उसे इंपोर्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं उसे कैसे वर्क करना है। तो गाइस ये क्या आ गया, हमारा पेट्स वाला ऐप आ गया है, राइट। इसमें हमारे पूरी ये नीचे कॉन्फ़िगरेशन भी लिखी हुई है। अब गाइस यहाँ से आप सिंपल कोड पे यहाँ पे डाउनलोड जिप कर सकते हो। तो सिंपल गाइस मैं क्या कर लूंगा, इसे सेव कर लूंगा, किस पे, अपने डेस्कटॉप पे सेव कर लूंगा। और यहाँ पे क्या आ गया, हमारा पेट्स ऐप आ गया है, राइट। यहाँ पे क्या कर लेंगे, इसे एक्सट्रैक्ट कर लेंगे गाइस सिंपल। एंड ये मेरे पास क्या आ गई गाइस, एक्सट्रैक्ट फाइल आ गई है। अब गाइज हमें इसमें दो तीन चीज़ें सीखनी है। अब गाइज यहाँ से जिसको इंपोर्ट करना है, जिसकी एरर ना इंपोर्ट हो गई वो वेल एंड गुड है, बट जिसकी एरर आ रही है, हमेशा मैं हर ऐप में आपको बताता हूँ कि एक आप अपना ऐप खुद भी फ्रॉम स्क्रैच कर सकते हो। सिंपल आपको कॉपी पेस्ट करनी है कुछ फाइल्स, पूरा कॉपी नहीं करना चाहिए गाइस, कुछ चीज़ें छोड़ के करनी चाहिए एंड कुछ जो रिसोर्स की वो होती है उसे कैसे कॉपी करना है वो देख लेते हैं। तो मैं आपको सिंपल इंपोर्ट करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि गाइस जिसको इंपोर्ट हो रहा है उसका तो कोई इशू है ही नहीं, क्योंकि गाइस मेरा तो इंपोर्ट हो जाएगा, बट मैं आपको क्या स्क्रैच से बना के दिखा रहा हूँ कि कोई एरर ना छूट जाता कि आपकी। ओके, तो गाइस कहाँ से शुरू करेंगे, अपने ऐप से शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैं हमेशा आपको क्या बताता हूँ, ऐप में जाओ, ऐप में आप जाओगे तो सोर्स में जाओ सबसे पहले। अब सोर्स में गाइस हमारी सबसे पहले कौन सी फाइल खोलनी है, हमें मैनिफेस्ट फाइल खोलनी है, उसके बाद रिसोर्स खोलनी है और उसके बाद पेट्स जो हमारी है मेन वो खोलनी है। फिर जो मेन वाली स्क्रीन है उसे बंद कर दीजिए। अब गाइस मैनिफेस्ट में आपको यहाँ पे क्या दिखेगा, पूरा दिखेगा। मैनिफेस्ट हम कहाँ पे हमेशा लास्ट में कॉपी करेंगे गाइस, क्योंकि मैनिफेस्ट जब आप ऑलरेडी सारी चीज़ें अप्लाई कर देते हो तो मैनिफेस्ट में अपने आप ऐड हो जाती हैं नाइन्टी परसेंट सभी चीज़ें। तो मैनिफेस्ट को हम एंड में देखेंगे क्या चेंजेस हमें करना है। तो गाइस थीम्स में ही चेंज करना होता है बस हमें एंड में। फिर इसके बाद हमारी आ गई रिसोर्स। रिसोर्स में अभी बाद में देखते हैं, पहले जावा फाइल्स देख लेते हैं गाइस। तो इसमें हमारी जावा जो जावा फाइल है उसमें दो हैं, कैटलॉग, कैटलॉग एक्टिविटी के नाम से और एडिटर एक्टिविटी डॉट जावा के नाम से, राइट। तो मैं इन दोनों को क्या कर लूंगा, दूसरी टैब में खोल लूंगा गाइस। अब यहाँ पे हमारी क्या आ गई, जावा फाइल आ गई है गाइस। एक किस नाम से, कैटलॉग एक्टिविटी के नाम से, और दूसरी क्या है, एडिटर एक्टिविटी डॉट जावा के नाम से। तो आप किस पे चलते हैं, अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में चलते हैं। और इस चीज़ का आप ध्यान रखना गाइस, मैं हमेशा कहता हूँ जो पैकेज नेम होता है वो हमेशा सेम होना चाहिए जो आप न्यू ऐप बना रहे हो। अगर नहीं बनाओगे गाइस तो आपको जब आप ऐप आगे वर्क करोगे तो उसमें एरर आती है, क्योंकि जैसे हम कोई कोड कॉपी कर रहे हैं या फिर कोई और अलग फंक्शनैलिटी पेजेस ऐड कर रहे हैं, राइट, कोई नई एक्टिविटी ऐड कर रहे हैं, तो उसमें कई बार एरर आ जाती हैं गाइस। तो इसलिए हमेशा यह ध्यान रखना, जो अगर कॉपी कर रहे हो आप अपना अलग से इंपोर्ट ना करके कॉपी पेस्ट कर रहे हो, राइट, सोर्स कोड, तो पैकेज नेम हमेशा सेम रखना गाइस। तो हम यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट कर लेते हैं गाइस अपना, और यहाँ पे क्या शुरू करेंगे हम, एम्प्टी एक्टिविटी से स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पे नेम रख लेंगे हम, इस क्या पेट्स रख लिया गाइस हमने यहाँ पे नेम। अब गाइस इस चीज इस चीज का आप देख लेना क्या कहते हैं, जो हमारा पैकेज नेम होता है com dot example dot android dot pets, जो पैकेज नेम हो रहा है हमारा बिल्कुल सेम हो रहा है। तो जब गाइस आप देख लो कि बिल्कुल सेम हो रहा है हमारा पैकेज नेम, राइट, तो इसे सिलेक्ट कर लेना। जावा लैंग्वेज है गाइस हमारी, राइट, कोटलिन हम यूज नहीं करेंगे, हम किटकैट ही यूज करेंगे, एपीआई 19 पे रखेंगे गाइस इसे, और सिंपल क्या कर लेंगे, इसे फिनिश कर लेंगे गाइस।
हमारा ऐप यहाँ पे क्या हो रहा है गाइस, बिल्ड हो रहा है एंड इसे वेट कर लेते हैं इसके बिल्ड होने का गाइस।